हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास कुमार, मैं आपको फिजिक्स पढ़ाऊँगा। और फिजिक्स जो मैं आपको फिजिक्स पढ़ाऊँगा वो हमारा जो VAP STUDY POINT जो चैनल है उसके माध्यम से आपको प्राप्त होंगी। तो आपको करना क्या है, आपको चैनल सब्सक्राइब करना है जिससे कि आपको मेरी वीडियो मिल सके, ठीक है। तो आपको जो वीडियो मिलेंगी उसमें वीडियो पर तुम्हें लाइक करना है और उन्हें शेयर करना है। तो स्टूडेंट अब हम आगे चलते हैं। आगे हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे सिलेबस। सबसे पहले हम बात करते हैं, हम बुक पढ़ने से पहले हम ये ये जानेंगे उसमें बुक में है क्या क्या, ठीक है। तो हम सबसे पहले सिलेबस पढ़ेंगे। तो सिलेबस में हमारा क्या है, मैं बता दूं, सिलेबस में हमारी दो यूनिट हैं, ठीक है, खंड क और खंड ख, ठीक है। खंड क ये रहा हमारा, तो खंड क में कितनी आठ यूनिट है, ठीक है। अगर हमें इनके बारे में डिटेल में पढ़ना है तो हमें चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। पहले हम इसे यूनिट के बारे में बात कर लेते हैं। खंड क की यूनिट, तो हमारा खंड क, जो खंड क है उसमें यूनिट फर्स्ट है विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। सेकंड यूनिट है हमारी विद्युत विद्युत विभव तथा धारिता। यूनिट थ्री है विद्युत धारा। यूनिट फोर है गतिमान आवेश और चुंबकत्व। यूनिट फाइव है चुंबकत्व एवं द्रव्य। यूनिट सिक्स है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। यूनिट सेवन है प्रतिवर्ती धारा। यूनिट एट है विद्युत चुंबकीय तरंगे, ठीक है। अब आपको करना क्या है, ये हमारा खंड क है और इसमें आठ यूनिट है, इन्हें आप नोट कर लो। और जो हमारी बुक है वो स्टार्ट होगी वो इसी आधार पर चलेगी। पहले आ, होगा क्या, यूनिट आ, यूनिट हमारे खंड क यूनिट हमारी ये होंगी और चैप्टर ये होंगे, ठीक है। अब इन्हें आप नोट कर लो, ठीक है स्टूडेंट। आपने खंड क नोट कर लिया होगा जो हमारी खंड क में यूनिट थी। अब आते हैं खंड ख। तो खंड ख में हम आगे एट से नाइन चलेंगे क्योंकि बुक हमारी एट एक है ट्वेल्थ में, ठीक है। तो यूनिट नाइन लेंगे हम। यूनिट नाइन है किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र। यूनिट टेन है तरंग प्रकाशिकी। यूनिट इलेवन विकिरण तथा द्रव्य की द्वैती प्रकृति। यूनिट ट्वेल्व है परमाणु। यूनिट थर्टीन है नाभिक। यूनिट फोर्टीन है अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी पदार्थ युक्तियाँ तथा सरल परिपथ। तो हम यहाँ तक आ गए हैं। तो हमारे ये क्या हुआ, सिलेबस हुआ, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें यही टॉपिक्स पढ़ने हैं, खंड क और खंड ख। हमें सिलेबस ये पढ़ना है, ठीक है। हमें बुक पढ़ने से पहले सिलेबस के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। हमें क्या पढ़ना है, कैसे करना है, ठीक है। तो आप अभी करना करना क्या है, आप सिलेबस नोट करो, ठीक है। जैसे भी आपको करना है, वीडियो पॉज पॉज करना है, वीडियो पॉज करके करो या फिर कैसे भी करना है आपको, इसे नोट कर लो। फिर उसके बाद में आगे चलते हैं चैप्टर पे।
ठीक है स्टूडेंट्स, आपने सिलेबस देखा, खंड क और खंड क देखे होंगे। ठीक है, अब अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे क्या है, हमारा खंड क है और उसमें यूनिट फर्स्ट है और हमारी जो यूनिट है इसका नाम है विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। ठीक है, तो हमारी जो यूनिट है विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, इलेक्ट्रिक, ये विद्युत इलेक्ट्रिक हो गया, ठीक है, आवेश हो गया और चार्ज, आवेश चार्ज हो गया तथा एंड क्षेत्र फील्ड। तो electric electric charge and field, तो ये हमारा हो जाएगा, हमारी यूनिट हुई यहाँ तक। फिर आता है चैप्टर, ये हमारा चैप्टर है, चैप्टर फर्स्ट होगा विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। ठीक है, चैप्टर भी हमारा इसी यूनिट के आधार पर है, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। अब आगे हम देखते हैं इसमें, इस चैप्टर में आगे बढ़ते हैं, वैद्युतिकी, ये हमारा टॉपिक है। तो एक ग्रीक ग्रीक के दार्शनिक थे, ग्रीक के प्रसिद्ध दार्शनिक थेल्स, उन्होंने क्या बताया, जब अंबर नामक पदार्थ को फलालेन, ये एक पदार्थ होता है, एक पदार्थ होता है ठोस पदार्थ, फलालेन अथवा ऊनी वस्त्रों से रगड़ा जाता है अंबर नामक पदार्थ को, अंबर नामक पदार्थ को फलालेन अथवा ऊनी वस्त्रों से रगड़ा जाता है तो उसमें कागज़, कोर्क आदि के छोटे छोटे टुकड़ों, धूल के कणों, पंखों, तिनकों, तिनके होते हैं हमारे छोटे छोटे, आदि को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण आ जाता है। ठीक है, कब आ जाता है गुण? गुण जब आता है जब जो हमारा अंबर नामक पदार्थ है उसे फलालेन अथवा ऊनी वस्त्रों से रगड़ा जाता है। तो हमें फलालेन से अंबर को रगड़ने पर जो हमारा गुण होता है वो कौन सा गुण होता है? आकर्षित करने वाला। ठीक है, छोल हल्की वस्तुएं जो होती हैं हमें, हल्की वस्तुएं, हल्की वस्तुओं को आकर्षित करने का गुण हमारा मतलब रगड़ने पाता है ये अंबर नामक पदार्थ को फलालेन से या ऊनी वस्त्रों से। ठीक है, अब आगे देखते हैं। फिर हम इसी, ये हमारी इसकी मतलब थोड़ा संक्षेप में बताया, अब थोड़ा इसकी हम डेफिनेशन लेते हैं। तो डेफिनेशन में क्या आएगा, वह ऊर्जा, वह ऊर्जा जिसके कारण अंबर तथा अन्य पदार्थों में हल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण उत्पन्न होता है, इलेक्ट्रिसिटी कहलाती है, या इंग्लिश में बोलते हैं इसे इलेक्ट्रीफाइड। ठीक है, इलेक्ट्रीफाइड बोल सकते हैं। जो हमारी जो हमारी ये इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिसिटी को ही हम हिंदी में वैद्युतिकी कहते हैं। ठीक है, अब आपको समझ में आया होगा ये। ठीक है, तो इसे आप नोट कर लो। ठीक है, आप नोट करो इसे। ठीक है स्टूडेंट्स, अभी तक हमने सिलेबस देखा और वैद्युतिकी देखा। ठीक है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो हम जब आगे बढ़ेंगे तो उसमें क्या है, आगे हमारा टॉपिक है विद्युत आवेश तथा उनके प्रकार। ठीक है, हमारे विद्युत आवेश तथा उनके प्रकार। तो इस हम विद्युत आवेश तथा उनके बारे में पढ़ेंगे। विद्युत आवेश द्रव्य का वह गुण है, विद्युत आवेश द्रव्य का वह गुण है जिसके कारण वह विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है। ठीक है, चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करता है तथा उनका अनुभव करता है।
अब ठीक है, ये तो हमारा हुआ विद्युत आवेश, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हुआ हमारा विद्युत आवेश, विद्युत आवेश, ठीक है। हम विद्युत आवेश मतलब उत्पन्न कैसे होते हैं, ठीक है, मतलब हमें पता है चले कि विद्युत आवेश हैं, ठीक है। अब हम करते क्या हैं इसमें, हम इसका एग्जाम्पल देखेंगे, इस बात को हम सिद्ध करने के लिए एग्जाम्पल देखेंगे। तो हम यहाँ पे देखते हैं, चित्र हमारा एक ये है, ठीक है, एक ये है, हम दो चित्र हमारे यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, इसमें दो छड़ हैं, एक छड़ ये है, एक छड़ ये है, ये स्वतंत्रतापूर्वक लटकाई गई हैं, ठीक है, ये बिल्कुल हिल नहीं रही हैं, विरामावस्था में है, ठीक है। तो जब लटकाई गई हैं, ये दोनों छड़ स्वतंत्रतापूर्वक में लटकाई गई हैं, इस चित्र फर्स्ट में भी और चित्र सेकंड में भी, ठीक है। <coughs> इसमें क्या इसमें क्या है, एक छड़ ये है, एक छड़ ये है, ठीक है। ये किसकी छड़ है, ये दोनों ही इरेजम से रगड़ी गई कांच की छड़ हैं। ये जो दोनों छड़ हैं ये एक ही पदार्थ की छड़ हैं, कांच की छड़ हैं। तो ये इरेजम से रगड़ने के बाद ये दोनों लटकाई गई हैं स्वतंत्रतापूर्वक, और लटकाने के बाद दोनों कांच की छड़ हैं, और लटका जो दोनों कांच की छड़ हैं इन्हें हमने रेशम से रगड़ा, ठीक है, रगड़ने पर छोड़ दिया। तो इन्हें रगड़ने पर जब छोड़ा तो इनमें क्या होगा, तो दोनों एक ही पदार्थ से रगड़ी गई हैं, एक ही पदार्थ की छड़ें हैं, एक पदार्थ से रगड़ी गई हैं, क्योंकि रेशम से ये रगड़ी गई है, ये भी रेशम से रगड़ी गई है। तो इनमें क्या होगा, ये हमारा पॉजिटिव है, ये हमारा पॉजिटिव है प्लस, ठीक है, धनात्मक। तो हमारा पॉजिटिव चार्ज यहाँ उत्पन्न होगा और पॉजिटिव चार्ज यहाँ उत्पन्न होगा। तो इससे क्या होगा, दोनों चार्ज एक से उत्पन्न हो रहे हैं। तो इस दौरान इस स्थिति में क्या होगा, तो ये दोनों चार्ज जो हैं ये यहाँ पे क्या करेंगे, ये एक दूसरे एक दूसरे से दूर भगेंगे, ठीक है। जब दोनों चीज़ एक सी हो गई तो क्या करेंगे, एक दूसरे से दूर भगेंगे, ठीक है। इस स्थिति इस स्थिति में यहाँ पर कौन सा बल होगा, प्रतिकर्षण बल होगा, ठीक है। जो हमारा दोनों छड़ों को दूर भगाएगा वो कौन सा बल होगा, प्रतिकर्षण बल होगा, ठीक है। हम अब आगे देखते हैं, दूसरा वाला चित्र देखते हैं। एक दो सेकंड चित्र ये है हमारा, इसमें क्या, इसमें भी हमने दो छड़ ली। जब हमने दो छड़ ली तो इसमें दोनों जो छड़ हैं अलग अलग पदार्थ की हैं। एक छड़ है कांच की है, ठीक है, और ये रेशम से रगड़ी गई है, और एक छड़ है हमारी आवनुस की, आवनुस की छड़ है, ये हमारी बिल्ली की खाल से रगड़ी गई है, ठीक है। अब हम अब हम इसमें करते क्या, जो हमारी जो कांच की छड़ है, जो हमारा रेशम से रगड़ी गई है, जो हमारी कांच की छड़ रेशम से रगड़ी गई है, तो इसमें क्या हो रहा, हमारा पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न हो रहा, क्योंकि हमने यहाँ भी देखा तो इसमें पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न हो रहा। अब हम सेकंड क्षण में देखते हैं, जो हमने जो आबनूस की छड़ है, जो बिल्ली खाल से रगड़ने के दौरान हमने स्वतंत्रपूर्वक लटकाई है, तो इसमें क्या हो रहा है, नेगेटिव चार्ज उत्पन्न हो रहा है। ये रहा नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव ऋणात्मक, ठीक है, नेगेटिव होता है ऋणात्मक।
तो इसमें नेगेटिव चार्ज उत्पन्न हो रहा है, इसमें पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न हो रहा है। तो इसमें इस स्थिति में क्या होगा, एक प्लस है एक माइनस है। तो इस स्थिति में आपको पता होगी जो हमारे प्लस माइनस क्या होते हैं, प्लस माइनस अगर हमें पास लाएंगे तो ये निष्क्रिय कर देंगे एक दूसरे को, ठीक है, मिलते ही मतलब ख़त्म कर देंगे एक दूसरे को, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर यही बताया है, यदि स्वतंत्रपूर्वक लटकी दो कांच की छड़ों को रेशम से रगड़कर एक दूसरे के निकट लाएं तो एक दूसरे से दूर हटती हैं, ठीक है, या प्रतिकर्षण करती हैं, ये आपने देखा होगा, ठीक है। अब इसी स्थिति में आगे क्या करेंगे, यदि यदि स्वतंत्रता स्वतंत्रता पूर्वक पूर्वक लटकी लटकी दो, इसमें क्या है, यहाँ पे छड़ दोनों एक सी हैं, कांच की हैं, इसमें यहाँ पे क्या हुआ, दो, इसमें दो नहीं लेंगे, इसमें यहाँ पे लटकी एक एक कांच की छड़ है, एक कांच की छड़, कांच की छड़ तथा दूसरी हमारी है, दूसरी हमारी आबनूस की छड़, आबनूस की छड़, ठीक है। तो हमने अब हुआ क्या है यहाँ पे, जो हमारी कांच की छड़ है, हमारी कांच की छड़ रेशम से रगड़ी गई है और हमारी जब आबनूस की छड़ है वो हमारी बिल्ली खाल से रगड़ी गई है, ठीक है। तो अब इनके रगड़ने पर, आबनूस की छड़ के रगड़ने, इन्हें ठीक से, इसे ठीक से लिखेंगे, रगड़ने पर इन पर इन पर पॉजिटिव और नेगेटिव जो चार्ज है, जो चार्ज है मतलब आवेश है, मतलब ये है आवेश, चार्ज उत्पन्न होता है, उत्पन्न होता है, उत्पन्न होता है। तो आपने देखा भी होगा, ये रहा यहाँ पे, रगड़ने पर इन पर पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज उत्पन्न होता है, ठीक है। तो <clears throat> इस स्थिति में हम क्या करेंगे, हम देखेंगे यहाँ पे, हमने देखा भी, तो जो हमारा यहाँ पे एक पदार्थ की छड़ है और एक ही पदार्थ से रगड़ के हमने स्वतंत्रपूर्वक लटकाई हैं, तो इनके बीच कौन सा प्रतिकर्षण बल है, और हमारा जो ये, ये अलग अलग पदार्थ की छड़ है और अलग अलग पदार्थ से रगड़ के लटकाई गई हैं स्वतंत्र पूर्वक, ठीक है। तो इनके बीच में कौन सा बल है, आकर्षण बल, मतलब एक दूसरे की तरफ को खिंचाव करने वाला, ठीक है। अब हम अब हमारे यहाँ से हमें पता चलेगी दो प्रकार के चार्ज होते हैं, हमने अभी आगे देखा विद्युत आवेश तथा उनके प्रकार, ठीक है, हमें पता चल गया। तो आवेश हमने, हमें पता चल गया आवेश कैसा होता है, उत्पन्न कैसा होता है, और उनके प्रकार कितने होते हैं, दो प्रकार, एक तो होता है हमारा पॉजिटिव, एक होता है नेगेटिव। तो आपको पता चली गई होगी विद्युत आवेश तथा उनके प्रकार, ठीक है स्टूडेंट। और आप इसे करना है, बुक में कर लो, नोटबुक में कर लो, ठीक है, और ठीक से करना है और इसे पढ़ना है दोबारा से। और नेक्स्ट क्लास हम अगले चैप्टर, अलग, अगले टॉपिक से लेंगे। इस, जब तक के लिए धन्यवाद, और वीडियो को कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.